हेलो दोस्तों, Taste Bihar का चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग gujiya बनाएंगे, जिसको आप किसी भी Teej त्यौहार पे बना सकते हैं या फिर कभी भी मीठा खाने का मन हो तो ऐसे भी बना सकते हैं। और इसको मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है दोस्तों, बहुत ही खस्ता बना है। और चलिए दोस्तों बनाते हैं। तो gujiya बनाने के लिए सबसे पहले तो हम लोग मैदा लेंगे, उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। याद रखिएगा अगर Teej के लिए बना रहे हैं तो नमक स्किप कर दीजिएगा। और उसी के साथ उसमें घी डालेंगे दोस्तों मोयन के लिए। आ, खस्ता बनाना है तो घी डालना ज़रूरी है। तेल भी डाल सकते हैं बट तेल वाला जल्दी ख़राब हो जाता है, तो हम लोग घी डालेंगे। घी डालने के बाद दोस्तों इसको मैदा में बहुत अच्छे से मिलाना है। मिक्स करने के बाद इसको चेक कीजिएगा, अगर ये मुट्ठी बनने लगे तो इसका मतलब परफेक्ट है। और उसमें अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम लोग एक अच्छा साइज़ का डो बनाएंगे। याद रखिएगा डो ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए और ना ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। और अब हम लोग इसको कवर करके 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब हम लोग स्टफिंग का तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक अलग पैन में लो फ्लेम पे ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लेंगे। इसमें आप अपना चॉइस का ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। मैंने इसमें काजू, किशमिश, बादाम और थोड़ा सा कटा हुआ नारियल लिया है, सूखा नारियल। और जब ये फ्राई हो जाएगा तो उसमें उसी पैन में हम लोग घी डाल के थोड़ा सा सूजी डालेंगे। सूजी का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा दोस्तों। तो उसके बाद उसी के साथ हम लोग डेसिकेटेड कोकोनट, सूखा नारियल का बुरादा, इसको डालेंगे और इसको भी थोड़ी देर आ, रोस्ट करना है, कंटिन्यू इसको चलाते रहना है। देख सकते हैं कितना अच्छा ये ब्राउन कलर का हो गया है। अब हम लोग गैस ऑफ कर देते हैं और इसको ड्राई फ्रूट के साथ आ, मिक्सचर को मिला देते हैं। अब स्टफिंग को थोड़ी देर हम लोग ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब ठंडा हो जाएगा तब इसमें हम लोग चीनी मिलाएंगे। आ, याद रखिएगा गरम मिक्सचर में मिलाने से मेल्ट हो जाएगा चीनी। अब आ, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें पिसा हुआ चीनी आ, डाल देना है। चीनी को मिक्सचर में ग्राइंड कर लीजिएगा और स्टफिंग बन के रेडी है दोस्तों। और अब देखिए 10 मिनट हो गया है, आटा भी आ, कितना अच्छा ये सॉफ्ट हो गया है। अब हम लोग इसका छोटा-छोटा गोला बना के इसका पेड़ा बना लेंगे। अब हम लोग दोस्तों एक एक गोला लेंगे और इसको पूरी के जैसा बेल लेना है। और एक सांचा लेंगे, एक gujiya बनाने वाला सांचा में थोड़ा सा मैदा या आटा लगा दीजिएगा जो अच्छे से ये gujiya बाहर निकल सके। तो उसमें थोड़ा-थोड़ा हम लोग स्टफिंग डाल लेंगे और उसके बाद चारों तरफ थोड़ा सा पानी लगा लेंगे इसके ऊपर, जिससे कि ये तलने के टाइम में खुले नहीं। और इसको बंद करने के बाद अच्छे से प्रेस करके बाहर से जो आटा है इसको निकाल लेना है। ये आटा को हम लोग बाद में फिर यूज करेंगे। अगर सांचा नहीं है तो बिना सांचा का भी आप बना सकते हैं दोस्तों, पूरी के जैसा बना लीजिए। फिर चारों तरफ ऐसे पानी लगा के उसके बाद हाफ फोल्ड कर देना है। फिर इसको फॉक से ऐसे साइड में इसको प्रेस कर देना है। अच्छा सा देखने में भी अच्छा लगेगा और अच्छे से ये बन भी जाएगा। तो देखिए आप सांचे के और बिना सांचे के भी बना सकते हैं। आप अच्छे से देखिए दोस्तों, जैसे मैंने बनाया है आप भी ऐसे ही फॉलो कीजिएगा। स्टफिंग ना ज़्यादा डालना है और ना ही कम डालना है। और ज़्यादा डालने से क्या होगा दोस्तों, ये तलने के टाइम में फट जाएगा, निकल जाएगा बाहर। तो अब हम लोग दोस्तों तेल गरम करेंगे फ्राई करने के लिए। पहले तो हम लोग अच्छे से तेल को गरम होने देंगे, उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। याद रखिएगा दोस्तों, इसमें थोड़ा सा पेशेंस चाहिए फ्राई करने में, तभी ये अच्छा बनेगा। इसको उलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करना है। आप लोग भी दोस्तों एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा। इसको Holi, Diwali या फिर अभी Teej आ रहा है उस पर बना सकते हैं। हम लोग दोस्तों इसको बिहार में पिरुकिया बोलते हैं। आप लोग बताइएगा आप लोग इसको क्या बोलते हैं। ऐसे गुजिया तो बोलते ही हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। आप लोग भी एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा और अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर करना भी ना भूलिएगा। दोस्तों छोटी छोटी बात का ध्यान रखिएगा, बहुत ही अच्छा गुजिया बनता है और बहुत ही आसान है ये गुजिया बनाना। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कैसा बना। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना सुंदर गुजिया बन के रेडी हुआ है। आप इसको बना के एयर टाइट जार में दस से पंद्रह दिन तक आराम से खा सकते हैं और कहीं जर्नी में भी ले जा सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ। Thank you.